चलिए दोस्तों, फटाफट से बात करते हैं सीपीसी के प्रारंभिक के बारे में, जिसमें प्रिलिमिनरी में ये दिया गया है। सबसे पहले तो संक्षिप्त नाम, प्रकरण और विस्तार दिया गया है। और इसी तरीके से हम देख लेते हैं सेकंड, जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि जो ये संक्षिप्त विवरण है, ये नागालैंड और जनजाति पर नहीं लागू होता है। उसी तरीके से बात कर लेते हैं परिभाषाओं के बारे में, जिसमें सबसे पहले नंबर पे दिया है संहिता। संहिता मतलब होता है कि संहिता के अंतर्गत नियम जो कि संहिता में बात किए गए हैं उसके बारे में है। दूसरा डिक्री के बारे में है। डिक्री एक ऐसा निर्णय होता है जो कि वाद की समाप्ति के बाद ही जारी किया जाता है, वो डिक्री होता है। और डिक्री में क ख दिया गया है कि ना तो नया निर्णय आएगा जिसकी अपील, इसमें अपील करने के लिए ऑप्शन होता है, लेकिन इस डिक्री ये अंतिम माना जाता है। उसी तरह इसमें कोई व्यतिक्रम नहीं कर सकते कि इसको खारिज कर दिया जाए क्योंकि अंतिम डिक्री होती है। और डिक्रीदार which means explanation, decree holder. Decree holder वो होता है जिसके प्रति डिक्री कर दी गई है, उसको डिक्री होल्डर कहते हैं। उसी तरीके से आप देख लीजिए कि डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट जो होता है कि स्थानीय सीमाओं के अंदर अभिप्रेत होता है, उसको एक जिला कहते हैं जो कि न्यायालय के अंदर का होता है। विदेशी न्यायालय जो भारत से बाहर स्थित है उसको फॉरेन कोर्ट कहते हैं। और फॉरेन जजमेंट वो होता है जो विदेशी न्यायालय द्वारा पारित किया गया है। उसी तरीके से दोस्तों बात कर लेते हैं गवर्नमेंट प्लीडर की। गवर्नमेंट प्लीडर को गवर्नमेंट की तरफ से नियुक्त किया जाता है और वह गवर्नमेंट की तरफ से अपनी बातों को रखते हैं किसी भी केस में संचालन करने के लिए। उसी तरीके से दोस्तों बात कर लेते हैं न्यायाधीश। न्यायाधीश which means जज, जज मीन्स प्लीडिंग ऑफिसर the civil court. Civil court का पीठासीन अधिकारी जो होता है वो जज होता है। उसी तरीके से बात कर लेते हैं जजमेंट की। जजमेंट जो होता है वो डिक्री या आदेश को ही जजमेंट कहा जाता है, वो कि सेक्शन टू के एट नंबर में दिया गया है। वैसे नाइन में दिया गया है जजमेंट जो कि न्यायालय या डिक्री होती है, मैंने पहले ही बता दिया था। और टेन में मैं दोस्तों बता देती हूँ आपको कि डिक्री डेप्टर होता है, मतलब जिसके विरुद्ध डिक्री पारित की गई है उसको जजमेंट डेप्टर कहते हैं। उसी तरीके से जल्दी जल्दी फटाफट से बात कर लेते हैं इलेवन नंबर की। इलेवन नंबर में दिया है लीगल रिप्रेजेंटेटिव। लीगल रिप्रेजेंटेटिव वो होता है जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी तरफ से उसकी संपदा को बचाने के लिए, अपनी बात को कहने के लिए लीगल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। उसी तरीके से सेक्शन ट्वेल्व में संपत्ति के अंतःकालीन मीन्स प्रॉफिट जो होता है वो अंतःकालीन लाभ की बात करता है। उसी तरीके से दोस्तों मैं बात कर लेते हैं थर्टीन नंबर की जिसमें जंगम संपत्ति जंगम संपत्ति मतलब movable movable property movable property मतलब जो आ, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है, उसको कहते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी। सेक्शन नंबर फोर्टीन में दिया गया ऑर्डर। ऑर्डर जो होता है सिविल न्यायालय के किसी निश्चित प्रारूप अभिव्यक्त अभिप्रेत है जो डिक्री नहीं है, मतलब एक तरह से उसका प्रोफार्मा जो होता है वो आदेश होता है। और प्लीडर, प्लीडर जो होता है वो न्यायालय का जो अधिवक्ता होता है उसे प्लीडर कहते हैं, जो कि नंबर फिफ्टीन में बताया गया है। सिक्सटीन में बताया गया है विहित। विहित मतलब होता है प्रिस्क्राइब्ड। प्रिस्क्राइब्ड which means जैसे अन्य एक्ट से कोई दूसरे एक्ट में अगर कोई बात को कहा गया है तो उसे विहित कहा जाता है। उसी तरीके से सेक्शन टू का सेवनटीन बात कर लेते हैं, पब्लिक ऑफिसर, लोक अधिकारी। लोक अधिकारी वो होते हैं जो जन के लिए काम करते हैं, जैसे कि कोई न्यायाधीश हो गए, संघ नौसेना के ऑफिसर हो गए, न्यायालय अधिकारी के नाते उनका कर्तव्य जो होता है वो अन्वेषण करवाने का, शपथ ग्रहण करवाने का, विषय अन्य अन्य चीज़ें जो होती हैं उसी के अंग में बताया गया है कि, कि ऐसे पद धारण जिसके आधार में किसी व्यक्ति पर विरोध करने में रखने के लिए सशक्त करता है, किसी को सज़ा सुनाना हो गया। सरकार का हर अधिकारी जिसका ऐसे अधिकारी नाते यह कर्तव्य वह अपराधों का निवारण करे वो हो गया। तो दोस्तों ये लोक अधिकारी का काम होता है। उसी तरह हर अधिकारी जो सरकार की सेवा कर रहा है उसको भी लोक अधिकारी माना जाता है। अट्ठारह में रूल्स के बारे में बात किया है। रूल्स प्रथम अनुसूची के अंतर्विष्ट अथवा धारा 122 या 125 के दिन निर्मित नियम, जो कि सीपीसी बात करता है ऑर्डर और रूल्स की, तो उसके अंतर्गत ये बातें आती हैं। उसी तरीके से दोस्तों बात कर लेते हैं ट्वेंटी, जिसमें साइन के बारे में बताया गया है और सेक्शन नाइनटीन में शेयर के बारे में बताया गया। शेयर निगम अंश, शेयर मतलब होता है किसी प्रॉपर्टी का छोटा भाग हो गया, किसी स्टॉक का भाग, किसी आ, मतलब स्टॉक हो गया, डिबेंचर स्टॉक हो गया या फिर बंद पत्र हो गया, तो वो हो गया निगम अंश। Share in a corporation shall be deemed to include stock, debenture stock, debenture और बॉन्ड साइन। उसी तरीके से दोस्तों बात कर लेते हैं निर्णय या डिक्री की दशा में हस्ताक्षरित के अंतर स्टाम्पित आता है। साइन जो होता है उस स्टाम्प पे होता है और ऑर्डर और डिक्री की दशा के सिवाय भी हस्ताक्षर अंतर्गत स्टाम्पित किया गया होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी दिए गए हैं जो आई थिंक सेक्शन की हमें एक्सेप्शन की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इसको हम वन ऐसे ही एक नज़र में पढ़ना चाहें तो पढ़ लें। उसी तरीके से ये सब चीज़ें जो दी गई हैं। अब यहाँ से दोस्तों पार्ट फर्स्ट स्टार्ट हो जाता है। तो पार्ट फर्स्ट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें, तो मैं पार्ट फर्स्ट का वीडियो जल्द लेके आऊँगी आपकी सब्सक्रिप्शन के बाद। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।